हेलो दोस्तों, आपके अपने मरुधरा यूट्यूब क्लास पर आपका स्वागत है। दोस्तों, हम लेकर आए आपके लिए पर्यायवाची का जो पार्ट टू लेकर के आए हैं, क्योंकि हम आपको पार्ट वन पहले करवा चुके हैं। उसके अलावा जैसा कि बताया कि चार से लेकर के पाँच पार्टों में हम आपको पर्यायवाची करवा देंगे। और जैसा कि आपको बताया, पटवारी और हाई कोर्ट में पर्यायवाची के हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जो कि पटवारी में तो जो हिंदी और इंग्लिश मिला करके बाईस क्वेश्चन आएंगे, जो कि टोटल चौवालीस नंबर के आएंगे। उसके अलावा जो हाई कोर्ट में आएगा वो चालीस क्वेश्चन आएंगे हिंदी के, जो कि चालीस नंबर के रहेंगे। तो आपके लिए आपके लिए पर्यायवाची बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर दीजिए, आपके मोबाइल नंबर को कमेंट कर देना, ताकि हम आपको उसकी पीडीएफ फाइल या तो हम आपको व्हाट्सएप ग्रुप से जोड़ सके या फिर टेलीग्राम ग्रुप से जोड़ करके आपको उसकी पीडीएफ फाइल प्रोवाइड करा देंगे। उसके अलावा बाद में हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसकी पीडीएफ फाइल प्रोवाइड करवा दें। तो दोस्तों, हम चलते हैं यहाँ पर पर्यायवाची की तरफ। पर्यायवाची पर्यायवाची जैसा कि मैं पहले ही बता चुका हूँ, समानार्थी शब्दों को ही पर्यायवाची कहा जाता है। मतलब एक ही शब्द के अलग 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 नाम होते हैं तो उन्हीं को क्या उनका पर्यायवाची कहा जाता है। तो अब हम चलते हैं यहाँ पर, सबसे पहले है तोता। तोता के क्या पर्यायवाची है? तोता को शुक कहा जाता है, कीर, सुग्गा, सुआ, रक्तुंड, दाड़िम प्रिय कहा जाता है तोता को। उसके अलावा दांत, दांत को दंत कहा जाता है, दीज कहा जाता है, रद कहा जाता है, रदन कहा जाता है और दशन कहा जाता है। दुर्गा, दुर्गा को महागौरी कहा जाता है, सुभद्रा कहा जाता है, चंडी कहा जाता है, चामुंडा, कालिका, कल्याणी, चंडिका, सिंहवाहिनी, कामाक्षी, शांभवी, जगदम्बा, काली। दूध, दूध का पर्यायवाची है पय, क्षीर, दुग्ध और गोरस। दुष्ट का पर्यायवाची है खल, कुंटिल। क्या है दुष्ट का पर्यायवाची? दुष्ट का पर्यायवाची है खल, कुंटिल, धूर्त, दुर्जन, अधम, शठ, कुविचारी, क्रहृदय, पामर और नीच। देवता, देवता के पर्यायवाची है देव, सुर, निर्जर, अमर, विबुध, अजर, भगवान, त्रिदश। धनुष, धनुष का पर्यायवाची है चाप, धनु, दोदंड, कोदंड, पिनाक, कारमुक, सरासन, कमान, विशी, खासन। ध्वज के पर्यायवाची है झंडा, केतु, पताका, ध्वजा, प्रतीक, निशान, केतन, विजय, दंती। नारी, नारी को अमिहिला कहा जाता है, स्त्री, वनिता, कामिनी, औरत, अबला, ललना। नारी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। उसके अलावा भोरा, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम पूछा जाता है। भोरा का है अली, ब्रह्मर, भंवरा, मधुप, भृंग, षडपद मतलब छह पद है जिसके, छह पैर है जिसके, द्रिरप, और मधुकर। भाई के पर्यायवाची भ्राता, सहोदर, बंधु, भया, सहगर्भा, सजाता। भोजन, भोजन को आहार कहा जाता है, भोजन को अशन कहा जाता है, भोग, खाना, भक्षण और जीमना। अंगूठी, अंगूठी के पर्यायवाची मुद्रिका, मुंदेरी, छल्ला। अंचल, अंचल के पर्यायवाची क्षेत्र, इलाका, प्रदेश, प्रांत और भाग। अंश, अंश के पर्यायवाची पक्ष, अंग, हिस्सा, अवयव, भाग और शरीर। अंधेपुर, अंधेपुर के पर्यायवाची रनिवास, जनान खाना, भागपुर और हरम। अंधकार, अंधकार को तम कहा जाता है, तिमिर कहा जाता है, अंधेरा कहा जाता है, अंधियारा कहा जाता है, द्वात कहा जाता है, तमिस्त्र कहा जाता है, तमस कहा जाता है। अंधकार को तम कहा जाता है, तिमिर कहा जाता है, अंधेरा कहा जाता है, अंधियारा, ध्वांत, तिमिस्त्र और तमस कहा जाता है। अतिथि, अतिथि को मेहमान कहा जाता है, पाहुन कहा जाता है, आगंतुक कहा जाता है और अभ्यागत कहा जाता है। अग्नि, अग्नि के पर्यायवाची अग्नि, अनल, आग, पावक, वहिन, ज्वाला, कृशानु, वैश्वानर, दहन, हुतासन, हुतबुक, जातवेद, शिखी, अरुण और धनंजय। क्या है अग्नि के पर्यायवाची, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अग्नि को अनल कहा जाता है, आग कहा जाता है, पावक कहा जाता है, वहनी कहा जाता है, ज्वाला कहा जाता है, कृशानु कहा जाता है, वैश्वानर कहा जाता है, दहन, हुतासुन, हुतबूत, जातवेत, शिखी, अरुण और धनंजय। अमृत, अमृत को पीयूष कहा जाता है, सुधा, अमिये, सोम, सुरभोग और अमी। उसके अलावा चलते हैं हम यहाँ पर पर्वत। पर्वत एक बात और बता देता हूँ दोस्तों मैं आपको, पर्वत यदि पृथ्वी के जो पर्यायवाची होते हैं उनके शब्दों के अंत में यदि धर शब्द जोड़ दिया जाए तो पर्वत के पर्यायवाची बन जाते हैं। जैसे कि पृथ्वी के पर्यायवाची आपको पता है क्या क्या है। पृथ्वी के पर्यायवाची है भू है, भू, मही, अचला, धरा, भूमि, अवनी, वसुंधरा, धरनी, मेंदली, ईला, ये सभी पृथ्वी के पर्यायवाची है। तो दोस्तों जैसा कि आपको बताया, मैंने आपको बोला है यहाँ पर पृथ्वी के पर्यायवाची शब्दों में यदि धर जोड़ दिया जाए तो क्या बन जाता है, पर्वत के पर्यायवाची बन जाते हैं। जैसे पृथ्वी का पर्यायवाची भू है, उसमें अगर आपको धर जोड़ देंगे तो भूधर बन जाएंगे। मही, में धर जोड़ देंगे तो महीधर बन जाएंगे। अचला में अचला पृथ्वी का पर्यायवाची, उसमें धर जोड़ लेंगे तो अचला धर बन जाएगा। उसी प्रकार से आप देख सकते हैं यहाँ पर धरा, धरा पृथ्वी का पर्यायवाची, उसमें धर जोड़ दिया हमने तो धराधर बन गया। भूमि पृथ्वी का पर्यायवाची, उसमें धर जोड़ दिया तो भूमिधर बन गया। इसी प्रकार से अवनीधर, धरणीधर, इलाधर, गिरी, अद्रि, पहाड़, अचल, शैल और नग, ये सभी पर्वत के पर्यायवाची है। और यदि यदि और यदि पर्वत के पर्यायवाची शब्दों के अंत में सुता, जा या शब्द जोड़ जाए तो पर्याय पार्वती के पर्यायवाची बन जाते हैं। जैसे यहाँ पर पार्वती है, भूधर, भूधर किसका पर्यायवाची है? भूधर पृथ्वी का पर्यायवाची है। इसमें यहाँ पर सुता जोड़ दिया तो क्या बन गया? पार्वती का पर्यायवाची बन गया। उसी प्रकार से महीधर में सुता जोड़ते ही पार्वती का पर्यायवाची बन गया। अद्रि सुता, नगसुता, गिरिसुता, शैलसुता, भूधर रजा, महीधर रजा, धराधर रजा, भूमिधर रजा, गिरिजा, अचलजा, शैलजा, अर्पणा, शिवा, भवानी, उमा, अन्नपूर्णा, ये सभी पार्वती के पर्यायवाची है। नोट, यदि पृथ्वी के पर्यायवाची शब्दों के अंत में सुता, जा शब्द जोड़ दिया जाए तो सीता के पर्यायवाची बन जाते हैं। जैसे आप देख सकते हैं भू पृथ्वी का पर्यायवाची, इसमें सुता जोड़ दिया तो सीता का पर्यायवाची बन गया। मही, मही जो धरती का पर्यायवाची में सुता जोड़ दिया सीता का पर्यायवाची बन गया। उसी प्रकार से अचला सुता, धरा सुता, भूमि सुता, धरणी सुता, इला सुता, भुजा, महीजा, अचलाजा, धराजा, भूमिजा, धरणीजा, इलाजा, जानकी, वेदही, रामप्रिया, जैन की नंदन। उसी प्रकार से आप देख सकते हैं सूर्य, सूर्य बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सूर्य के क्या पर्यायवाची है? सूर्य को वासपति कहा जाता है, वासरपि कहा जाता है, दिवापति, अहरपति, दिवसपति, दिवपति, दीनपति, दिवाकर, प्रभाकर, दीनकर, भास्कर, दिनेश, आदित्य, दीनमणि, भानु, अर्क, रवि, सविता, पतंग, सूरज, अंशुमली, सहस्त्रबाजू, विभा, वसु। एक बार आप सूर्य को याद करके याद करिए कि इसके पर्यायवाची क्या है। सूर्य के पर्यायवाची है वासपति, वासरपति, दिवापति, अहरपति, दिवसपति, दीवपति, दीनपति, दिवाकर, प्रभाकर, दीनकर, भास्कर, दिनेश, आदित्य, दीनमणि, भानु, अर्क, रवि, सविता, पतंग, सूरज, अंशुमाली, सहस्त्रतांशु, विभावसु। घोड़ा, घोड़ा के क्या पर्यायवाची है? घोड़ा के पर्यायवाची है घोटक, बाजी, हये, सेंधव, अश्व और तुरंग, ये घोड़े के पर्यायवाची है। चतुर, चतुर के पर्यायवाची है दक्ष, निपुण, चालाक, कुशल, प्रवीण, पटु, निशा।
पत और पारंगत, ये सभी चतुर के पर्यायवाची है। जीव, जीव के पर्यायवाची है रसना, जिह्वा, रसज्ञा, रसिका, रसला, जबान और जुबान। तारा, तारा के क्या पर्यायवाची है? तारा के पर्यायवाची है तारक, तारिका, नखत, नक्षत्र, उड़ू, उडगन और सितारा। तालाब, तालाब के पर्यायवाची है सर, सरोज, ताल, तड़ाग, जलाशय, पुष्कर, पोकक, हृद और पद्माकर। तालाब के पर्यायवाची है सर, सरोवर, ताल, तड़ाग, जलाशय, पुष्कर, पोखर, हृद और पद्माकर। तीर के पर्यायवाची बाण, शर, इशु, नाराच, सीलमुख और आशगु। बाण, शर, इशु, नाराच, शीलगु और आशिकु। उसी प्रकार से यदि पृथ्वी के पर्यायवाची शब्दों में, जी हाँ दोस्तों, यदि पृथ्वी के पर्यायवाची शब्दों में अंत में सूर्य देव शब्द जोड़ दिया जाए तो ब्राह्मण के पर्यायवाची बन जाते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर पृथ्वी के पर्यायवाची भू, उसमें सुर जोड़ गया तो ब्राह्मण के पर्यायवाची बन गया। उसी प्रकार से महीसुर, अचिलासुर, वसुंधरासुर, धरनिसुर, अवनिसुर, इलासुर, भूदेव, महीदेव, अचिलादेव, वसुंधरादेव, धरनिदेव, अवनिदेव, इलादेव, द्विज, विप्र और अग्रजन्मा। नोट, यदि पृथ्वी के पर्यायवाची शब्दों के अंत में रूह शब्द जोड़ दिया जाए, क्या जोड़ दिया जाए? रूह शब्द जोड़ दिया जाए तो पेड़ के पर्यायवाची शब्द बन जाते हैं। जैसे वृक्ष में, वृक्ष में भू, भू किसका पर्यायवाची है? पृथ्वी का पर्यायवाची, इसमें रूह जोड़ दिया है तो वृक्ष का पर्यायवाची बन गया। उसी प्रकार से महीरूह, अचिलारूह, वसुंधरारूह, धरनिद्रुह, अवनिरूह, पेड़, द्रुम, विटप, तरु, भूजात और पादप। और इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं पर्यायवाची शब्द, समानार्थी शब्दों को पर्यायवाची शब्द कहते हैं, ये मैं आपको बता चुका हूँ। पानी के पर्यायवाची क्या है? पानी का है जल, वारी, नीर, तोये, अंबु, सलिल, उदग, पयः, अम्ब, आप, आब, रस, जीवन और अमृत। नोट, यदि पानी के पर्यायवाची शब्दों में जे प्रत्यय जोड़ दिया जाए तो किसके पर्यायवाची बन जाएंगे? वो कमल के पर्यायवाची बन जाएंगे। याद रखना आप, यदि पानी के पर्यायवाची शब्दों में जे शब्द जोड़ दिया जाए, क्या जोड़ दिया जाए? जे, तो कमल के पर्यायवाची शब्द बन जाएंगे। जैसे जल किसका पर्यायवाची है? जल हमारा पानी का पर्यायवाची, इसमें जे जोड़ दिया जाए तो कमल का पर्यायवाची बन गया। उसी प्रकार से वारिज, नीरज, तोयज, अंबुज, सलिज, शतपत्र, शतदल, राजीव, कोकनंद, अरविंद, पदम्ब, कंज, अब्ज, पुंडरिक, सरिसुरुहु और सारंग। ये किसके पर्यायवाची? हमारे कमल के पर्यायवाची बन गए हैं। तो दोस्तों पर्यायवाची का पार्ट टू हमारा ख़त्म होता है। उसके अलावा पार्ट तीन से लेकर के चार में हम आपके पूरे पर्यायवाची करवा करके आपको टेट सीरीज भी आपको बता देंगे। और दोस्तों कमेंट बॉक्स में आपके कमेंट कर देना। साथ में हम जल्दी इसके मतलब टेलीग्राम पर अपनी आईडी बना करके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम हमारी टेलीग्राम का आपको शेयर कर देंगे, तो आप उससे जुड़ जाना दोस्तों। और टेलीग्राम आप जल्दी से जल्दी अपनी आईडी बना लीजिए, क्योंकि टेलीग्राम आपके टाइम आज के टाइम पे बहुत ज़्यादा टेलीग्राम की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है दोस्तों। तो आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है। जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।